भाई वाह रामू काका, आपने आज तो नाश्ता बनाने में दिखा दिया कि आपके हाथों का स्वाद क्या है। सच में ये संतरों का जूस और साथ में ये पोहे, सब कुछ एकदम परफेक्ट बने हैं। सच्ची में माँ, सुबह सुबह लाइट पोहे और साथ में अगर फ्रेश ऑरेंज जूस मिल जाए तो उससे बेहतर नाश्ता तो हो ही नहीं सकता। सही कहा। ये लीजिए रामू जी, ये आपका इतना लाजवाब नाश्ता बनाने का इनाम।
शुक्रिया मालकिन।
सभी ने नाश्ता किया और फिर सभी अपने अपने कामों में लग गए। जया अपनी एक बेटी और बेटे के साथ रहती थी। वो बड़ी सोसाइटी में रहने वाले अच्छे घराने के लोग थे। वो अच्छा खाते थे, अच्छा पीते थे और अच्छे से ही रहते थे। जया के घर में कुछ नौकर वगैरह भी लगे हुए थे, क्योंकि उसके साथ घर को संभालने के लिए उसकी बेटी या बेटे के पास वक्त नहीं था। ऐसे ही समय गुजर रहा था और अब जया के बेटे रोहित की शादी होने वाली थी। जया ने अपने जैसे ही घराने की बेटी को अपने बेटे के लिए चुना था और अभी शादी में 2-4 दिन बाकी थे। सुनिए सभी, हमारा एक एक दिन एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा बीता, लेकिन अब जब मेरी बहू घर आने वाली है तो अब से आप लोगों को यहाँ काम करने की जरूरत नहीं है। अब मैं और मेरी बहू ही मिलकर इस घर को संभाल लेंगे। शुक्रिया, आप लोग इतने समय तक मेरे साथ वफादार रहे, लेकिन अब आप जा सकते हैं। माँ, आप सभी काम करने वालों को हटा रही हो? हाँ बेटा, क्योंकि घर में अगर नौकर हो तो सुना है बहुएं आलसी हो जाती हैं और घर का काम तो बहुएं ही संभालती हैं, इसी से तो उनके अंदर जिम्मेदारी आती है। इसीलिए मैं सभी को भेज रही हूँ। पहले मैं अकेली थी और मेरी उम्र भी हो चली थी, इसीलिए मैं घर का काम अकेले नहीं करती थी, लेकिन अब जब मेरी बहू आने वाली है तो मुझे फिर किसी नौकर की जरूरत नहीं है। जया की बात सुनकर रितिका भी सब कुछ समझ गई और सभी नौकर भी वापस अपने अपने घर चले गए। फिर क्या था, ये 2-4 दिन भी ऐसे ही तैयारियों में निकल गए और जया के बेटे रोहित की शादी का दिन भी आ गया। रोहित की शादी खूब गाजे बाजे के साथ हुई और विशाखा नाम की लड़की रोहित की पत्नी बनकर जया के घर आ गई। कुछ दिन तो मेहमानदारी में ही निकल गए, लेकिन कुछ दिनों के बाद अब विशाखा के ऊपर ससुराल की जिम्मेदारी आ चुकी थी। आज सुबह के वक्त विशाखा रसोई में नाश्ता बना रही थी। नाश्ते में एग टोस्ट और फ्रेंच टोस्ट खाना तो मुझे बहुत पसंद है, लेकिन पता नहीं कि इन्हें बनाना इतना मुश्किल है। अभी कल रात ही तो मैंने सभी के लिए खाना बनाया था, आज फिर से बनाना पड़ रहा है। हे भगवान, मैं तो थक गई। विशाखा ने किसी तरह खुद को समझाते हुए सभी का नाश्ता बनाया। सभी की फरमाइश अलग अलग थी, लेकिन बेचारी को सभी का नाश्ता फरमाइशों के हिसाब से ही बनाना पड़ा। सभी को नाश्ता करवाने के बाद विशाखा ने घर के काम की और दोपहर का खाना बनाया। माँ जी, रितिका और रोहित जी सभी आ जाइए, खाना तैयार है। विशाखा के बुलाने पर सभी आ गए और उन्होंने खाना खाया। सभी को खाना खिलाने के बाद विशाखा कुछ देर को अपने कमरे में आ गई और अपना फोन चलाने लगी। आह, मैंने कभी अपनी जिंदगी में इतना काम नहीं किया।
लेकिन अभी तो कुछ देर के बाद मुझे रात का खाना भी बनाना है। ये भगवान, रात का खाना, फिर उसके बाद रात के बर्तन वगैरह, और फिर उसके बाद फिर से सुबह को जल्दी उठकर सभी का नाश्ता। नहीं नहीं नहीं, मैं इतना सब नहीं कर सकती हूँ। एक काम करूँगी, मैं आज रात को ही खाना ज़्यादा बना लूँगी। जब खाना ज़्यादा होगा तो फिर सभी नाश्ते में वही खा लेंगे और मैं भी सुबह सुबह मेहनत करने से बच जाऊंगी। विशाखा ने उसी दिन अपने आप को नाश्ते की किल्लत से बचाने का प्लान बना लिया। फिर क्या था, शाम को जब वो शाम का खाना बनाने रसोई में आई तो उसने दोगुना खाना बनाया। बहुत अच्छे, इसे कहते हैं एक तीर से दो निशाने। अब सभी को नाश्ते में भी यही खाना काफी हो जाएगा। विशाखा ऐसे बोलकर खुश होने लगी। कुछ ही देर में सभी ने खाना खा लिया और बचा हुआ खाना उसने फ्रिज में रख दिया। इस तरह उसके बर्तन भी कम सने और विशाखा का काम भी जल्दी निपट गया। ऐसे ही अगली सुबह आ गई और विशाखा ने सभी के सामने रात का बचा हुआ खाना जैसे तंदूरी रोटी और चिकन और साथ में फ्राइड राइस गर्म करके रख दिए। बहू, ये सुबह सुबह इतना भारी भरकम नाश्ता? हाँ माँ जी, रात का खाना है। वो क्या है ना, रात में ये बच गया था और अगर मैं इसको दोपहर तक रखती तो ये खराब हो जाता, इसीलिए आज नाश्ते में मैंने यही सब गर्म कर दिया। खाने को कभी भी वेस्ट नहीं करना चाहिए, इसीलिए इसे ही खा लीजिए। विशाखा की बात सुनकर कोई भी कुछ नहीं बोल पाया और सभी ने ना चाहते हुए वही रात का बचा हुआ बासी खाना खा लिया। भाभी, ऐसा रात का बचा हुआ बासी खाना खाना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन चलो अब तो खाना ही होगा। विशाखा ने रितिका की बात पर कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया और वो खुद भी वही रात का बासी खाना नाश्ते में खाने लगी। इस तरह सुबह के कामों से विशाखा को आज राहत सी मिली और वो आराम से बर्तन वगैरह साफ करने दोपहर के वक्त रसोई में आई। अरे वाह, रात को ज्यादा खाना बनाना तो मेरे लिए बहुत फायदे का हुआ। इस तरह तो मैं अब हर रोज ऐसे ही रात को ज्यादा खाना बना लिया करूंगी, फिर सुबह को मैं देर तक सो पाऊंगी और नाश्ते की भी कोई टेंशन नहीं रहेगी। विशाखा को एक दिन अपनी ससुराल वालों को बासी खाना खिलाकर चस्का लग चुका था। फिर क्या था, ऐसे ही रात को विशाखा ने फिर से ज्यादा ही खाना बनाया और सुबह के नाश्ते के लिए फिर से उसे फ्रिज में रख दिया।
ये क्या विशाखा, आज फिर से रात का बासी खाना नाश्ते में? आखिर चक्कर क्या है ये?
वो क्या है ना रोहित जी, कल रात फिर से खाना ज्यादा बन गया था और इससे अच्छा मैं इसे फेंकती, मैंने इसे नाश्ते के लिए रख दिया। खा लीजिए ना, वरना ये बेकार जाएगा। विशाखा की बात सुनकर फिर से सभी कोई कुछ नहीं बोला और उन्होंने रात का बासी खाना आज फिर नाश्ते में खा लिया। लेकिन अब लगातार हर रोज ऐसे ही होने लगा था। विशाखा जानबूझकर रात में ज्यादा खाना बनाती थी और ऐसे ही चलते चलते लगभग एक महीना बीतने वाला था। आज भी विशाखा ने ऐसे ही रात का बासी खाना नाश्ते में सभी के आगे रखा, लेकिन आज किसी ने भी बासी खाना नाश्ते में नहीं खाया।
जा बहू, रोजाना तू यही रात का बासी खाना नाश्ते में हमारे आगे रख देती है। जा, मुझे नहीं खाना। जब से ये बासी खाना खा रही हूँ गैस ने परेशान किया हुआ है। ले जा बहू, मैं नाश्ता ही नहीं करूंगी। सही कहा भाभी माँ ने, मुझे भी ये भारी भरकम खाना नाश्ते में नहीं खाना है।
मैं भी बाहर से कुछ खा लूंगा विशाखा।
किसी ने भी आज रात का खाना नाश्ते में नहीं खाया, लेकिन फिर भी आलसी विशाखा ने किसी के लिए नाश्ता नहीं बनाया। उसने खुद उसी खाने को नाश्ते में खा लिया और बचा हुआ खाना फेंक दिया। अब से हर रोज यही होता था। विशाखा ये सोच कर रात को ज्यादा खाना बना लेती थी कि आज नहीं तो कल वो लोग उसे नाश्ते में खा ही लेंगे, लेकिन कोई भी अब बासी खाना नाश्ते में नहीं खाता था। विशाखा ही बासी रात का खाना नाश्ते में खाती थी और बचा हुआ फेंक देती थी। अरे जया जी की बहू माना बेटा, अब भगवान ने घर में समृद्धि दी हुई है, लेकिन ऐसे खाने को वेस्ट करना अच्छा नहीं है। अगर घर में खाना बच जाता है तो कम बना लिया कर। जी। अब तो पड़ोसी भी विशाखा को नसीहत करने लगे थे, लेकिन उसका आलस उसके ऊपर हावी था। वो कभी भी कम खाना नहीं बनाती थी, जिसकी वजह से नाश्ते में उसे ही बासी खाना खाना पड़ता था। ऐसे ही कई दिन बीत गए थे और अब विशाखा की तबीयत खराब रहने लगी थी। हर वक्त थकान और चक्कर, मुझे हो क्या गया है माँ? सही कहा विशाखा, तेरे चेहरे का तो सारा नूर और रौनक भी गायब सी हो गई है। आज चल, मैं तुझे डॉक्टर को दिखाकर लाऊंगी। जया विशाखा को लेकर हॉस्पिटल चली गई, जहां पर उसे चेकअप करवाने के बाद पता चला कि विशाखा का बासी खाना खाने की वजह से डाइजेस्टिव सिस्टम खराब हो गया है।
पेट से हमारी पूरी बॉडी का सिस्टम जुड़ा हुआ है और अगर पेट या डाइजेस्टिव सिस्टम में ही खराबी हो जाए तो फिर ऐसी दिक्कत सामने आ जाती है। अभी परेशानी कम है, लेकिन अगर ऐसा ही भारी भरकम और बासी नाश्ता हर रोज हुआ तो ये बढ़ भी सकता है। इसलिए प्लीज अपनी जान और सेहत प्यारी है तो आलस ना करते हुए फ्रेश खाना खाया करिए।
समझ गई बहू? जी माँ जी। विशाखा अब समझ चुकी थी कि उससे क्या गलती हुई थी। उस दिन के बाद से फिर कभी ना उसने रात को ज्यादा खाना बनाया और ना ही किसी को भी बासी खाना नाश्ते में दिया। अब घर में पहले की तरह फ्रेश नाश्ता और खाना बनता था और सभी पौष्टिक ब्रेकफास्ट करते थे। और अब फ्रेश खाना खाने की वजह से विशाखा भी ठीक होती जा रही थी और अब सब कुछ ठीक हो चुका था। देखो दोस्तों, आलस का नतीजा, एक बहू ने सिर्फ आलस के चलते ससुराल वालों को बासी खाना खिलाने की आदत डाल दी, लेकिन उसके बदले उसकी खुद की ही सेहत खराब हो गई। क्या आपके भी आसपास कोई ऐसा है जो आलस की वजह से ज्यादा खाना बनाकर रख देता है? आप हमें कमेंट करके उसका नाम जरूर बताएं और हमेशा फ्रेश ही खाना खाएं और ऐसे ही कहानी हमारे चैनल पर देखते रहें।